बिना घी कस्टर्ड पाउडर से कराची हलवा। मैं यहाँ पर वनीला फ्लेवर का कस्टर्ड पाउडर ले रही हूँ, आपको जो भी पसंद हो आप ले सकते हैं। एक बड़ी कटोरी में वन फोर्थ कप कस्टर्ड पाउडर लीजिए और अब इसमें हमें एक कप पानी मिलाना है। पहले मैंने यहाँ पर आधा कप लिया है, आधा कप में से थोड़ा सा पानी डाल देंगे, अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर बचा हुआ आधा कप और डाल देंगे। अच्छे से मिक्स हो गया है, आधा कप पानी और डाल दिया है। मीन्स टोटल एक कप पानी डाला है वन फोर्थ कप कस्टर्ड पाउडर में। कस्टर्ड पाउडर येलो कलर का है, पर मुझे बर्फ़ी रेड कलर की चाहिए, इसलिए मैं इसमें थोड़ा सा रेड फूड कलर डालूंगी। एक्स्ट्रा फ्लेवर के लिए मैं यहाँ पर वेनिला एसेंस डाल रही हूँ, दो से तीन ड्रॉप। अगर आपके पास नहीं है अवॉइड कर सकते हैं। फूड कलर नहीं है, फूड कलर के बिना भी ये अच्छा बन जाएगा, उसे भी अवॉइड किया जा सकता है। इसे हम साइड में रख देंगे। एक फैलते हुए पैन में वन फोर्थ कप पानी डालिए और इसमें ही डाल देंगे एक पिंच सिट्रिक एसिड या फिर नींबू का रस डाल दीजिए। इसमें ही एक कप चीनी डाल देंगे। फ्लेम को ऑन कर दीजिए। चलाते हुए इसे मिक्स कर लेना है, जब तक कि चीनी घुल ना जाए तब तक पका लीजिए। पहले चीनी को मेल्ट होने देंगे, जब चीनी मेल्ट हो जाए तब आप इसे चलाना बंद कर सकते हैं। अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आ रही है, अच्छी लग रही है, न्यू लग रही है, प्लीज़ लाइक शेयर कीजिएगा और मुझे ये बताइएगा आप लोग ये रेसिपी कहाँ से देख रहे हैं। चाशनी को कुक होते हुए छः से सात मिनट हो गए हैं। इस तरह से चेक करके देखिए, इसमें एक तार बनना चाहिए, बिल्कुल इसी तरह की चाशनी चाहिए। मैं यहाँ पर फ्लेम को बंद कर रही हूँ, बंद करने के बदले आप लो भी कर सकते हैं। अब एक हाथ से रेडी किया हुआ कस्टर्ड वाला बैटर डालेंगे और एक हाथ से चलाते रहेंगे। मुझे कैमरा भी मैनेज करना होता है, इसलिए मैंने फ्लेम ऑफ कर दी है। अच्छे से मिक्स हो जाने के बाद गैस को ऑन कर दिया है, फ्लेम को मीडियम कर देंगे। लगातार चलाते रहेंगे क्योंकि कस्टर्ड पाउडर कॉर्नफ्लोर का ही बनता है, वो नीचे सेट होने लगेगा, इसलिए लगातार चलाते रहिए। जैसे ही इसमें उबाल आने लगेगा उसके बाद तीन से चार मिनट में ये बहुत अच्छे से थिक हो जाएगा। ये देखिए इसकी कंसिस्टेंसी कितनी थिक हो गई है, बिल्कुल इसी तरह का चाहिए। अब हमें इसे लगातार चलाते रहना है। जिस तरह की फ्लेम आप मैनेज कर सकते हैं उतनी फ्लेम पर इसे कुक कर लेना है जब तक कि ये एक साथ इकट्ठा ना होने लगे। इसे कुक करते हुए लगभग पंद्रह मिनट हो गए हैं। ये पैन को धीरे-धीरे छोड़ने लगा है।
इस बर्फ़ी में घी या तेल डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। मैंने इस समय फ्लेम को लो टू मीडियम रखा है। आप इस समय देख सकते हैं पैन को छोड़ना शुरू कर चुका है। जब आप इसे चलाएं और ये एक साथ घूमना शुरू कर दे, जैसा कि आप यहाँ पर देख रहे हैं, चम्मच के साथ चिपक कर ये गोल गोल घूम रहा है। इसका मतलब है ये रेडी हो गया है सेट करने के लिए। जिस बर्तन में आपको सेट करना है उसमें हल्का सा घी लगा लीजिए और इस तरह से बैटर पलट दीजिए, ऊपर से प्लेन कर दीजिए। रूम टेम्परेचर पर आने दीजिए, आधे से एक घंटे के लिए इसे छोड़ देंगे। गार्निशिंग के लिए मैं यहाँ पर डेसिकेटेड कोकोनट यूज़ कर रही हूँ। आप कोई भी ड्राई फ्रूट्स ग्राइंड करके यूज़ कर सकते हैं। बर्फ़ी को साइड से चाकू से निकाल लीजिए और डेसिकेटेड कोकोनट के ऊपर पलट दीजिए। बहुत ही आसानी से ये अनमोल्ड हो जाएगा। अब अपने पसंद के साइज़ में कट कीजिए। डेसिकेटेड कोकोनट इसके ऊपर स्प्रेड कर दीजिए, दिखने में भी अच्छा दिखेगा और हाथों में चिपकेगा भी नहीं। इस बर्फ़ी में जैसा कराची हलवे का टेस्ट होता है बिल्कुल वही टेस्ट आता है। वैसे आप इसके छोटे-छोटे पीस करके किसी भी मिठाई की गार्निशिंग के लिए भी यूज़ कर सकते हैं। खीर, सेवई या फिर कोई भी पुडिंग बनाई है उसके ऊपर इसे गार्निश कीजिए, बहुत ही अच्छा दिखता है। जितना ये दिखने में अच्छा दिख रहा है उतना ही टेस्टी भी है। ये देखिए एकदम स्पॉन्जी बना है और बाउंस हो रहा है। चलिए इसे तोड़कर भी देख लेते हैं। कस्टर्ड पाउडर से इस तरह से बर्फ़ी बनाइए, खाइए, एंजॉय कीजिए। Bye bye.